अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से डिलीशियस chicken stick fry. आप इसे चिकन स्टिक्स कह सकते हैं, चिकन स्टिक फ्राई कह सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं और झटपट बन जाते हैं। मैंने मायोनीज का फ्लेवर्ड सॉस बनाया है घर पर ही और उसके साथ मैं सर्व कर रही हूँ। आप हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे हरी चटनी का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कांडी चिकन बनाते हैं या चिकन स्टिक कहीं जो भी वो बनाते हैं। <laughs> चलिए, खूबसूरत दिखने वाली और टेस्ट में भी बढ़िया रेसिपी के लिए हमें चाहिए होंगे वन फोर्थ के जी यानी कि ढाई सौ ग्राम चिकन बोनलेस। मैंने थाई पोर्शन लिया, ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं, चर्बी निकाल लीजिए। और मैंने बहुत बड़े नहीं, क्यूब शेप में काटे हैं। वैसे थाई पोर्शन उतने प्रॉपरली क्यूब शेप में कट नहीं सकता है, तो आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। और बहुत बड़े पीसेस नहीं रखे, मैंने मीडियम रखे, मीडियम से हल्के छोटे हैं, आप मीडियम भी रख सकते हैं। इसमें डाल दीजिए एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डालिएगा, एक छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए, डेढ़ या दो छोटे चाय के चम्मच विनेगर, मैंने दो डाले, आप डेढ़ भी डाल सकते हैं, ज़्यादा खट्टा प्रेफर नहीं करते हैं तो। और एक या डेढ़ छोटा चाय का चम्मच सोया सॉस, मेरा लाइट वाला है तो मैं डेढ़ डाल रही हूँ, आप चाहें तो एक या डेढ़ के दरमियान में डाल सकते हैं। और इसे मिक्स कर लीजिए। मैं थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो स्किप कर लीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे आधे एक घंटे के लिए ढक कर मैरिनेट करने फ्रिज में आप साइड पर रख दीजिए। आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं अगर क्लाइमेट बेहतर हो तो। आधा घंटा हो गया है, यहाँ पर मैंने एक टेबलस्पून मैदा डाला और ये ढाई टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर है। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप स्पैचुला से कर सकते हैं, मुझे तो हाथ से बेटर लगता है तो मैं तो हाथ से ही धोए हुए हाथ है मेरे अच्छे से, उसी से ही मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने शिमला मिर्च तीनों टाइप की ऐसी स्क्वायर शेप में काट कर रखी है और प्याज भी इसी शेप में मैंने काट कर रखी है। अब ये तीनों टाइप की शिमला मिर्च के बजाय आप सिर्फ हरी शिमला मिर्च ले सकते हैं। हाँ, अच्छा, एक प्याज डाल दीजिए कांडी के अंदर, वुडन स्टिक के अंदर, फिर उसके अंदर डाल दीजिए चिकन पीस अच्छे से वेल कोट करा हुआ, फिर एक शिमला मिर्च मैं येलो वाला रख रही हूँ, फिर से चिकन पीस डाल रही हूँ, फिर से एक शिमला मिर्च डाल दीजिए लाल वाला। आप कोई भी रंग का किसी भी इसमें डाल सकते हैं, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप आपके हिसाब से कीजिए। फिर से मैंने चिकन पीस डाला, फिर मैं यहाँ पर हरा वाला भी ये शिमला मिर्च डाल रही हूँ और एक ही सेक्शन में, डायरेक्शन में डालिएगा। आप देख सकते हैं मैं क्या कर रही हूँ, राइट। अब फिर से मैंने एक चिकन पीस डाला और दो मैं प्याज के एंड में डाल रही हूँ। एंड में प्याज से मैंने समझी ना उल्टा करके प्याज को डाला है। तो ये देखिए बन गया मेरा एक चिकन शाशलिक कहिए, Chicken Sticks कहिए, चिकन कांडी कहिए, जो कहना है कहिए, बट बड़ा लाजवाब है। हाँ। अच्छा, लास्ट फर्स्ट मैं जब स्टार्ट कर रही हूँ ना तो हमेशा एक प्याज से स्टार्ट कर रही हूँ, लेकिन आपको चाहिए तो आप दो प्याज डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने तीन टाइप की शिमला मिर्च ली, आप एक टाइप की शिमला मिर्च लीजिए, प्याज लीजिए और आप चाहें तो टमाटर ले सकते हैं। अब ये सारे जो चेंजेस हैं ये आप आपके स्वाद अनुसार कर सकते हैं, लेकिन हाँ, एक चिकन डालना है, एक कोई भी वेजिटेबल डालिए, एक चिकन डालिए, इसी तरीके से आपने ऑल्टरनेटिव वेजिटेबल और चिकन को पिरो कर साइड पे रखते जाना है ऐसे। ये बन गए हमारे सारे स्टिक्स। अच्छा, आप चाहें तो चिकन के अंदर एक छोटा चाय का चम्मच टमाटर सॉस यानी कि केचप का भी डाल सकते हैं एक अच्छे फ्लेवर के लिए। हाँ, चलिए अब मैं फ्राइंग की ओर चलती हूँ। आप कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए, शैलो फ्राई करना है। मेरे पास कढ़ाई उतनी बड़ी है नहीं कि कांडी समा पाए, तो मैंने यहाँ कढ़ाई में तेल गरम किया है। तेल गरम हो गया तो मैंने चूल्हा मीडियम कर दिया है और इसे आप फ्राई कर लीजिए हमारी ये कांडी स्टिक्स डालकर। अब एक दो मिनट उन्हें रहने दीजिए, एक दो मिनट के बाद पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए टोटल चार पाँच मिनट, मैक्सिमम पाँच साढ़े पाँच मिनट तक आप पकाएंगे, चिकन पीसेस हो जाएंगे। मैंने इतने बड़े तो आप देख सकते हैं रखे नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा बड़े रख रहे हो तो छः साढ़े छः मिनट पका सकते हैं, बट मैंने आप देख सकते हैं छोटे रखे हैं तो तकरीबन समझिए चार पाँच मिनट में तो आराम से पक जाएंगे। अब जब चार पाँच मिनट हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर मैं डायरेक्टली पहले तो छन्नी के ऊपर रख देती हूँ। ये देखिए क्या बढ़िया से लग रहे हैं और गल भी चुके हैं। तो छन्नी के ऊपर पहले रखने के बाद कुछ देर छन्नी के ऊपर रखूंगी, उसके बाद मैं उसे है ना आ, हमारे जो टिश्यू पेपर आता है ना उसके ऊपर रख दूंगी, सो that जो बाकी का बचा कुचा तेल है वो सारा निकल जाए। इसी तरीके से बैचेस के अंदर फ्राई कर लीजिए। आप देख सकते हैं मैंने टोंग से पकड़ा है, आप भी इसी तरीके से किसी भी चिमटे से भी पकड़ सकते हैं। और ज़रा संभाल के करिएगा, चूल्हा मीडियम पर ही रखिएगा एक और पतीली देखिएगा कि आप फ्राई पैन ले रहे हैं तो वो बेटर रहेगा। मैंने भी इसी तरीके से लिया कि मेरी जो कढ़ाई है ना वो थिक बॉटम की है, तो पतली बॉटम की मत लीजिएगा, नहीं तो क्या होता है ना कि आप मीडियम आंच पे रखते हो जल जाएगा और फिर फ़ायदा तो कुछ नहीं होगा, चिकन कच्चे रह जाएंगे। और क्या होगा चार पाँच मिनट पकाने जाओगे तो चिकन जल जाएगा हमारा, इतना ज़्यादा तेल हाई हो जाता है जब आप नॉर्मल पतीली लेते हो तो पतली वाली, तो आप थोड़ी मोटी थिक बॉटम की लीजिएगा। चलिए अब मैं इन्हें निकाल के सारों को साइड पर रख देती हूँ और पहले थोड़ी छन्नी में रख देती हूँ और फिर ट्रांसफ़र कर देती हूँ टिश्यू पेपर के ऊपर। तो ये बन गई हमारी मज़ेदार से लज्जतदार एकदम delicious tasty chicken stick fry कहिए, चिकन स्टिक्स कहिए, चिकन सैटे कहिए, चिकन शैशलिक इनफैक्ट कहिए। तो ये आप सर्व कीजिए गर्मा गर्म। अच्छा, मैंने इसी तरीके से एक दो और चिकन स्टिक्स की रेसिपी डिफरेंट स्टाइल में मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और मैंने हरी चटनी का भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। आप चाहें तो स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिए और खट्टापन भी अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिए। मैंने टमाटर सॉस नहीं डाला था, आप एक छोटा चाय का चम्मच टमाटर सॉस भी डाल सकते हैं।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।